दोस्तों नमस्कार, मैं हूं संजीव श्रीवास्तव, आपका एक बार फिर स्वागत है। इस हफ्ते हमारे मेहमान हैं एक ऐसे पॉलिटिशियन जो शायद सत्ता के गलियारों में, पावर कॉरिडोर्स में और पॉलिटिक्स खेलते हुए उतना ही कंफर्टेबल महसूस करते हैं जितनी किसी पेस्ट्री पार्टी में, किसी फिल्मी फंक्शन में या किसी इंडस्ट्रियलिस्ट बिग मनी बैग्स के साथ उठते बैठते हुए। जी हाँ, इस हफ्ते हमारे साथ हैं अमर सिंह।
बहुत बहुत धन्यवाद संजीव जी।
सबसे पहला मेरा सवाल जो आपसे होगा कि विवाद और अमर सिंह जैसे चोली दामन का साथ है, ऐसा क्यों?
गिरते हैं सर सवारी मैदान जंग में। घोड़े की जो सवारी करता है वही घोड़े से गिरता है, जो लड़ता है वही हारता है। और जो व्यक्ति विवादित नहीं है इसका मतलब वो निष्क्रिय है। जो क्रियाशील व्यक्ति है वह विवाद से जूझेगा, संघर्ष करेगा, निपटेगा, या विवाद से निपटेगा या विवाद को निपटाएगा।
तो अमर सिंह जी, ये बताइए कि ऐसा कैसे है आपकी पर्सनालिटी में ये, ये खासियत कि हर जगह, चाहे वो राजनीति हो, चाहे वो पेस्ट्री पार्टी हो, चाहे फिल्मी फंक्शन हो, चाहे कोई बड़े उद्योगपति इंडस्ट्रियलिस्ट हो, हर जगह इतना कंफर्टेबल महसूस करना और दूसरे को भी कंफर्टेबल महसूस कराना, ये कैसे आया आपको?
मैं जानबूझ करके नहीं करता। मैं न तो स्वार्थ में लिप्त हूँ न ढोंग में। जैसे मुझे इस बात की कोई चिंता नहीं कि मुझे राज्यसभा में मेरे मेरा दल पहुंचाएगा अथवा नहीं। मैं एकमात्र ऐसा सदस्य हूँ जो दोनों बार अपनी राज्यसभा के नामांकन के विरुद्ध में बड़ा ही प्रयत्नशील रहा। और उसमें मेरा अपना एक अलग तरीके का स्वार्थ था कि मुझे अकाउंटेबिलिटी से ज़रा मैं भयभीत रहता हूँ कि भाई सार्वजनिक जीवन में अगर परिभाषित हो गया तो संजीव जी की बिरादरी पूछेगी कि भाई आप ऐसे क्यों हैं, वैसे क्यों हैं, तो मैं इस जवाबदेही के ऊहा पोह से बचूं, इस नाते मैं नहीं बनना चाहता था सांसद।
अकाउंटेबिलिटी से भयभीत रहता हूँ, ये मैं आपकी लाइन पकड़ना चाहता हूँ क्योंकि बड़ी दिलचस्प लाइन है, क्योंकि आपसे पहले शायद भारतीय राजनीति में ऐसा कोई व्यक्ति नहीं आया जो इतना खुल के राजनीति से अलग लोगों से जुड़ के रहा, फिर वो चाहे बड़े बड़े उद्योगपति हों, चाहे बड़े फिल्मी सितारों हों, मतलब जिनका जिसका कि ग्लैमर और पैसे की दुनिया में भी उतना ही हस्तक्षेप रहा और जिसने खुल के ये बात स्वीकार करी।
नहीं, और देखिए जी, मैंने कहा ना कि स्वार्थ नहीं है और ढोंग भी नहीं है। अगर मुझे कोई महिला अच्छी दिखती है तो मैं अगर कहूँ कि आप बहुत सुंदर हैं, या मुझे कोई धनाढ्य व्यक्ति बहुत आत्मा से पसंद आए तो मैं कहूँ कि आप हमारे मित्र हैं। और वैसे आजकल आपको मानना पड़ेगा कि जो पहले मैं एक नॉन हिपोक्रेटिक नेचर था मेरा, कि भाई कथनी और करनी में भेद नहीं, थोड़ा सा मैं वो उसमें मैं बिल्कुल होने का प्रयत्न कर रहा हूँ, हो नहीं पाया हूँ।
हिपोक्रेट होते जा रहे हैं।
अब मैं कोई पार्टियाँ नहीं देता, न मैं किसी पार्टी में जाता हूँ और न मैं किसी को बुलाता हूँ, क्योंकि मैंने दिल्ली देख ली कि ये दिल वालों की नहीं है। यहाँ लोग आपका खाएंगे, आपका पिएंगे और बाहर निकल करके आप ही को गालियाँ देंगे, यानी जिस पत्तल में खाएंगे उसी में छेद करेंगे।
आ, इससे पहले कि हम आगे बढ़े, मेरे एक मन में और सवाल आ रहा है। आपने कहा सफलता के समय लोग जुड़ते हैं, विफलता के समय साथ छोड़ते हैं, लेकिन एक ज़ीरो से हीरो अमर सिंह जी की यात्रा कैसे हुई वो? मतलब कुछ नहीं से इतना सब कुछ, कम से कम संबंध और संपर्क की दुनिया में तो।
मैं नहीं समझता कि मेरी कोई उपलब्धि हुई है, और मैं तो ये भी नहीं समझता कि मेरी विनम्रता नहीं है, क्योंकि मुझे जानने वाले जानते हैं कि विनम्रता मेरा आभूषण नहीं है और न तो मेरी स्ट्रेटजी। तो मैं लेकिन सच में संजीव जी मुझे स्वयं नहीं समझ में आ रहा है कि जहाँ शरद पवार जी और ऐसे आडवाणी जी ऐसे बड़े बड़े लोग जिस कार्यक्रम में बीबीसी के आए हैं, वहाँ मुझ जैसे कनिष्ठ व्यक्ति का जिसके उपलब्धि का इतिहास अभी शुरू ही नहीं हुआ है।
अब ये कह के आप हमें शर्मिंदा नहीं करें अमर सिंह जी।
नहीं, मैं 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 वास्तव में कह रहा हूँ कि मैं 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 भी मन से ही कह रहा हूँ, मुझे तो लगता है मैं आज भी जीरो हूँ।
मेरा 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 सवाल मन से था।
हीरो मैं मानता हूँ उस व्यक्ति को जो अपने प्रोफेशन के क्लाइमैक्स पर हो, चरम पर हो। आडवाणी जी निश्चित रूप से हीरो हैं, शरद जी निश्चित रूप से हीरो हैं, अमिताभ जी हीरो हैं और सचिन तेंदुलकर हीरो हैं, विश्वनाथ आनंद हीरो हैं। तो मेरी ऐसी कोई उपलब्धि है नहीं।
भाई कॉन्टैक्ट्स तो लोग कहते हैं अमर सिंह जी जैसे किसी के हैं नहीं, और एक कलकत्ता के आम आदमी जैसे
नहीं, ये भी ये भी लोग ये भी लोग गलत कहते हैं। हाँ, ये सत्य है कि हमारे जो दो तीन बहुत निकट के मित्र हैं वो बहुत हाई प्रोफाइल हैं, लेकिन वो कोई सत्ता वाले लोग नहीं हैं। ये सब लोग अगर सत्तावान लोग हैं तो निश्चित रूप से मैं सत्तावान हूँ। ये सब लोग तो वक्त के मारे बेचारे लोग हैं। ये अलग बात है कि इनका अपना अपना प्रखर व्यक्तित्व है और इन वक्त के मारे बेचारों की टोली में मैं भी एक एक हूँ। तो जिस संपर्क के नाते लोग बार बार चर्चा करते हैं अनिल अनिल अंबानी का संपर्क अथवा अमिताभ बच्चन का संपर्क,
अमिताभ बच्चन सुपरस्टार, देश का हर व्यक्ति, हर दूसरा व्यक्ति तो जिन पे जान छिड़कता है वो आप पे जान छिड़कते हैं, तो ऐसा क्या जादू है आप में?
जादू मुझ में कुछ नहीं है, जादू इनमें है कि इनको अपने इर्द गिर्द बटोरने के लिए बहुत बड़े बड़े लब्ध प्रतिष्ठित सफल व्यक्ति मिल जाएंगे, लेकिन उन्होंने मुझ जैसे छोटे आदमी को, आम आदमी को, अदना आदमी को, जिसकी पृष्ठभूमि भी बहुत उच्च वर्ग की नहीं है, उसे चुना। तो क्यों चुना, ये उनकी मानता है। तो इस प्रश्न का उत्तर आपको उनसे मिलेगा।
लोग तो आपको कहते हैं अमर सिंह बच्चन,
खैर, अगर ऐसा कहते हैं तो मुझे इस बात पर, अगर वो व्यंग से भी कहते हैं तो मुझे इस पर बड़ा गर्व है।
व्यंग से नहीं कहते, ये ये इस तरह से कहते हैं कि परिवार के सदस्य हैं आप उनके।
तो बिल्कुल हूँ, मैं उनको बड़ा भाई मानता हूँ और उन्होंने कभी भी अपने संबोधन में ये नहीं कहा कि अमर सिंह जी, उन्होंने कहा मेरे छोटे भाई अमर सिंह जी, और मैंने भी हरदम कहा सार्वजनिक स्थलों पर कि मेरे अग्रज अमित जी, और मैं उनको अपने परिवार का बड़ा और मुखिया मानता हूँ।
अच्छा, अमिताभ बच्चन की कौन सी फिल्म और अदा आपको सबसे पसंद है?
मुझे अमिताभ जी की वह फिल्म पसंद है जो फिल्म चली ही नहीं बिल्कुल, ऋषिदा की फिल्म थी आलाप,
आलाप,
जिसमें ऋषिकेश मुखर्जी जी की फिल्म थी, नहीं उसमें रेखा जी थी, और उस फिल्म में उन्होंने मोहब्बत के लिए, प्यार के लिए अपने धनी पिता से बगावत की और उनका घर छोड़कर तांगा चलाकर एक संगीतज्ञ का जीवन बिताया।
और नूतन थी क्या उसमें? रेखा थी।
तो प्यार के लिए किन किन त्याग की आवश्यकता पड़ती है, उसका एक जीवंत चित्रण और जीवंत अभिनय उस फिल्म में था। वह फिल्म मैं जब भी अवसर मिलता है बार बार लगातार देखता हूँ।
और अमिताभ बच्चन का कोई गाना ऐसा किसी फिल्म का जो आपको बहुत पसंद हो?
देखिए, सच बात तो ये कि अमित जी के गाने बहुत लोकप्रिय हुए, इसलिए लोकप्रिय हुए कि वह बहुत लोकप्रिय हुए। उनकी बहुचर्चित फिल्म शोले जो दोबारा भी बन रही है, उस फिल्म का हेलन वाला जो गाना था महबूबा महबूबा, उसके अलावा मुझे कोई गाना ही पसंद नहीं आया। ये दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे, मुझे पद्य लगा ही नहीं लगा कि गद्य हो, जैसे प्रोज हो, पोएट्री नहीं है। लेकिन उनकी एक फिल्म अभिमान, उसके हर गाने, मीत ना मिला रे मन का, लूटे कोई मन का नगर बन के मेरा साथी, और हर गाने तेरे मेरे मिलन की ये रहना। एक बार हमारे बड़े भाई अमिताभ बच्चन साहब को स्टार ऑफ द मिलेनियम का अवार्ड बीबीसी का जब मिला, तो हमने और हमारे मित्र अनिल अनिल अंबानी ने एक साझा भोज दिया उनके सम्मान में, और उनके साथ जितनी तारकाओं ने काम किया था सबको बुलाया, तो Dimple जी भी आई। तो हम जब कलकत्ता यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे, लॉ कॉलेज में थे, तो कॉलेज स्ट्रीट में आर डी बंसल जो सत्यजीत राय की फिल्मों के निर्माता होते थे, उनका एक नया सुसज्जित सिनेमा हॉल था ग्रेस। तो ग्रेस में छः महीने से अधिक बॉबी चली और हम लोग दिन में आठ दस बार जाते थे बॉबी देखने, और हमें पता था कि कब बॉबी हट में Dimple जी आएंगी और गाना गाएंगी हम तुम एक कमरे में बंद हों, और कब वो टू पीस में निकलेंगी, और कब वो कब वो कहेंगी, मैं मैं तो कह रहा हूँ ना कि कब वो कि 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 कब वो टू पीस में आएंगी और कब वो उन्होंने कहा वो कब कहेंगी चिंटू साहब को कि मेरा नाम बॉबी है, मुझसे दोस्ती करोगे।
कब वो बिकनी में आएंगी। मैं भी आठवीं क्लास में था जब बॉबी आई थी और कितनी रातें नहीं सोया हूँ मैं Dimple कपाड़िया के बारे में सोच सोच के।
तो वो एक एक फ्रेम हमें याद है, और हमने सोचा नहीं था उनकी उस फिल्म को देखने के लिए लंबी लाइन में डंडे भी खाए, तो हमें पता नहीं था। तो वो हमारे साथ नृत्य कर रही थी और मैं बेसाख्ता हंस रहा था। तो उन्होंने कहा कि आप क्यों हंस रहे हैं, क्या मैं ख़राब दिख रही हूँ? और मैं बड़ा बड़ा सम्मान करती हैं, आजकल जब भी वो मिलती हैं मुझे बड़ा शर्मिंदा करती हैं, मेरा चरण भी छू लेती हैं, वो हरदम अक्सर मेरा चरण छूती हैं।
ये तो बहुत कोई सम्मान की बात नहीं है।
तो मैं तो मैं अब जो अब जैसी नियति है, तो मैं हमारी फैंटेसी गर्ल होती थी, लेकिन अब हमारा चरण छूती है, अब हम क्या करें, हमारे भाग्य में हमारे भाग्य आशीर्वाद ही दे सकते हैं, हमारे भाग्य में रोमांस है ही नहीं तो क्या करें, यही हमारी परिणति है, डेस्टिनेशन है।
<laughs> आशीर्वाद ही दे सकते हैं। <laughs> आप लेकिन एक मुझसे वादा करना पड़ेगा इस इंटरव्यू पे कि मुझे मिलवाएंगे जरूर आप Dimple कपाड़िया से।
तो तो मैं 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 आपको बताऊं, हाँ नहीं ज़रूर मिलवाऊंगा। तो उन्होंने कहा आप हंस क्यों रहे हैं, तो मैंने उनको कहा कि आप एम्बेरस हो जाएंगे। फिर उन्होंने बहुत इंसिस्ट किया तो मैंने बताया, तो मैंने कहा मैं इसलिए हंस रहा हूँ कि मेरी ज़िंदगी में आज वो लम्हा है कि Bobby revisited in person.
Dimple Kapadia की तो आपने बात करी, आपको बहुत पसंद थी, लेकिन ऑल टाइम फेवरेट कौन है आपकी?
अब मेरा ये दुर्भाग्य है कि जिनको मैं अपनी फेवरेट एक्ट्रेस मानता हूँ और जिनको तसव्वुर में अपने देख देख के हम लोग बचपन के पादान से जवानी की ओर गए, वह बहुत वृद्धावस्था की ओर अग्रसित हो गई हैं। उसमें से पहले तो मैं साधना जी का बहुत ही चाहना, मैं बहुत चाहता था और उनकी सारी फिल्में बार बार लगातार देखता था,
और साधना, साधना का हेयर स्टाइल भी अच्छी लगती थी।
बहुत अच्छी लगती थी। साधना जी का की एक फिल्म थी रमानंद सागर की आरजू, जो बहुत चली थी और जिसमें राजेंद्र कुमार थे।
राजेंद्र कुमार।
आरजू में एक गाना था जो घोड़े पर बैठ के साधना जी चल रही हैं और राजेंद्र कुमार गा रहे हैं, वो नरगिस से मस्ताना। क्योंकि नहीं, रोमानियत की उम्र होती है।
रुमानियत की भी कोई उम्र होती है क्या अमर सिंह जी?
अब इस उम्र में
लोग तो कहते हैं ये दिमागी जज्बा है, दिमाग का खेल है।
नहीं, दिमागी जज्बा तो है, लेकिन अगर दिमाग अगर जो कहते हैं ना कि अगर खाली हो तो उसमें रोमानियत भी आ सकती है। Empty mind is devil's workshop, तो दिमाग कोई खाली रहने नहीं देता। अब ये चूँकि राजनीतिक इंटरव्यू नहीं है जैसा आप कह रहे हैं, तो दिमाग क्यों नहीं खाली रहता उस पर एक अलग इंटरव्यू आप कभी कहिएगा तो मैं बताऊंगा।
आपके एक बहुत अच्छे मित्र हैं, सहारा ग्रुप के चेयरमैन, उन्होंने मुझे एक बार एक बात कही थी कि a man is as old as he thinks, मतलब आदमी की उम्र वही है जो वो सोचता है। तो एक तरह से तो
अब ये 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 उनकी बात है और हर आदमी के सोचने का नज़रिया अलग अलग होता है। जब आदमी भूखा होता है तो उसे रोटी की तलाश होती है, प्यासा होता है तो पानी की, नंगा होता है तो कपड़े की। और जब ये सब चीज़ें उपलब्ध रहती हैं तब वो फिर देखता है कि रोमानियत हो कुछ हो। तो मैं कलकत्ते के सेंट जेवियर्स कॉलेज में पढ़ता था और जब हमारी रोमानियत की उम्र थी और उस समय सह शिक्षा नहीं थी, लड़कियां मेरे कॉलेज में नहीं होती थी, और मेरी कक्षा में मैं ही एक ऐसा व्यक्ति था जो नौ नंबर बस और या बीस नंबर ट्राम से वहाँ रोज़ आया करता था। बाकी सबकी अपनी गाड़ी या कम से कम मोटरसाइकिल होती थी। तो लॉरेटो की या बेथुन कॉलेज की कोई ना कोई लड़की उनके पीछे या उनकी गाड़ी के बगल गिर होती थी, क्योंकि उनको ब्लू फॉक्स में, मोगेम्बो में, फ्लूरिज में और स्काई रूम में खिला सकते थे। हम तो बड़ी मुश्किल से अपने कॉलेज तक पहुंचने का भाड़ा जुगाड़ कर पाते थे, तो किसी ने पलट के मेरी ओर तब नहीं देखा। तो हमारा तो पूरा जीवन आपाधापी में, संघर्ष में बीत गया।
लेकिन उन दिनों जब लड़कियां दूसरों की मोटरसाइकिल के पीछे बैठ के या दूसरों की गाड़ियों में बैठ के जाती थी, तो आपका दिल किस पे आता था सबसे ज़्यादा? किसी पे दिल तो आया होगा कॉलेज के दिनों में।
नहीं, हम तो बिल्कुल नहीं आया, इसीलिए हम लोगों का काम तो फैंटेसी से नहीं
भाई खस्ता हाल हो भी सकते हैं जेब से, लेकिन आशिक होने से कौन रोक सकता है किसी को?
नहीं तो आशिकी तो तब होती है ना, हम लोग तो व्यवहारिक लोग रहे हैं जीवन में। हमें पता था कि इश्क मुश्क हमारे वश की बात नहीं है, क्योंकि जो अंगूर मिले ही नहीं तो उन्हें खट्टा कह के छोड़ देना ही बेहतर है।
सबसे ज़्यादा ऐसा कौन सा मौका था जब आपको एक शर्मिंदगी महसूस हुई या बहुत बुरा लगा रही है, ये नहीं होता?
देखिए, ये बोलेंगे तो आप बोलेंगे कि बोलता है राजनीति की बात।
मत बोलिएगा, फिर दूसरी कोई बात करिएगा।
नहीं, ऐसी कोई राजनीति की बात नहीं, लेकिन ये प्रश्न ही ऐसा है कि इसका उत्तर देना होगा, तो इसको राजनीति से मत जोड़िए। जब मेरा फ़ोन टेप किया गया, कभी-कभी आप अपने मित्रों से फ़ोन में बात करते हैं, ऐसी बहुत सी बातें करते हैं जो कि नहीं करनी चाहिए या जो वास्तव में नहीं है, और उनका अगर गलत जगह पर इस्तेमाल हो तो बहुत शर्म आती है, अपने लिए नहीं, अपने उस दोस्त के लिए कि आपने उसकी स्थिति को कंप्रोमाइज़ किया है।
और उनका अगर गलत जगह पे इस्तेमाल हो तो।
मुझे बड़ी शर्म हुई और ग्लानि हुई अपने ऊपर। अब आप लोगों की नज़र से नहीं बच सकता आप लोगों ने इतना बिना वजह इतना प्रचार प्रसार कर दिया है कि कहीं भी जाऊं, कुछ भी करूं तो दूसरे क्षण पत्नी को पता चल जाएगा कि अपनी किसी प्रेसी के साथ अमर सिंह विचरण कर रहे हैं। तो अब खतरे से खाली नहीं है, क्योंकि चेहरा जाना पहचाना हो गया है। और बात सिर्फ भारत तक संबद्ध नहीं है। मैं लास वेगास गया था, वहाँ एक, एक भारतीय रेस्टोरेंट में खाने गया तो वहाँ जो भारतीय खा रहे थे उन्होंने पहचान लिया। अब दूरदर्शन सच में दुष्ट दर्शन की तरह पूरा विश्वव्यापी हो गया है और पपराजी की भी जो महिमा है वो अपरंपार हो गई है। इसलिए सावधान।
तो ये सब नहीं हो तो आप बहुत कुछ गुल खिलाएं।
देखिए, एक बात कहते हैं संजीव भाई कि ताला जो होता है वो बेईमान के लिए नहीं, ईमानदार के लिए होता है।
<laughs> मतलब कहना क्या चाह रहे हैं, इन सब के बावजूद खासे गुल खिला रहे हैं आप।
जो जो बेईमान होता है वो तो ताला तोड़ दे।
<laughs>
नहीं, ये हम नहीं कर रहे हैं। हम ये कह रहे हैं कि इन सब के बावजूद हम अपने पर नियंत्रण रखें हैं, इसलिए कि हमारे अंदर एक आंतरिकता है, चरित्र है। वरना अगर चरित्रहीनता करनी हो तो वर्जनाओं को तोड़ना और उसको तोड़ करके आगे बढ़ना, उसमें क्या समय लगता है। अगर क्लिंटन साहब कर सकते हैं तो मैं क्यों नहीं।
अच्छा ये बताइए, शौक किस चीज़ का है आपको? सियासत, राजनीति को छोड़ें, फिल्मों को छोड़ें,
नहीं, राजनीति तो शौक नहीं है और फिल्में शौक नहीं हो तो जीवन का रस है हमारे लिए। मुझे बहुत ज़्यादा दिलचस्पी है अच्छी फिल्म अभी भी सुजाता और बंदिनी और बी आर चोपड़ा साहब की वक्त मौका मिलने पर मैं देखता हूँ।
वक्त में क्या बात थी।
और शम्मी अंकल की तमाम फिल्में मैं देखता हूँ। मैंने अमित जी को उनके अभी भी उनका बहुत ऊपर है हाल, लेकिन एकदम आज से पंद्रह साल पहले कहा था कि आप मुझे शम्मी कपूर साहब से मिलवाएंगे, और मुझे अमिताभ अमित जी अपने साथ शम्मी अंकल के घर ले गए थे।
अब तक की सबसे पसंदीदा फिल्म कौन सी है? जैसे एक फिल्म, जैसे अभी आपने नाम लिया वो भी मेरी पसंदीदा फिल्मों में से एक है वक्त, लेकिन मेरी ऑल टाइम फेवरेट आपकी कौन सी?
कागज़ के फूल।
कागज़ के फूल, बड़ी सीरियस फिल्म थी।
लेकिन ज़िंदगी के बहुत करीब, यथार्थ के बहुत निकट, और आपको ज़मीन पर पाँव रख करके चलने की बात बताने वाली फिल्म, और जीवन के यथार्थ को बिल्कुल नग्न तरीके से पेश करने वाली फिल्म, पहली सिनेमा स्कोप में बनी भारतीय फिल्म। और इस कार्यक्रम के आरंभ होने पर जो पहला पसंदीदा गीत जिसका मुखड़ा मैंने आपको बताया, वक्त ने किया, क्या हंसी सितम, हम रहे ना हम तुम रहे ना तुम, वो इसी फिल्म का था।
गुरुदत्त आपको पसंद थे?
गुरुदत्त मुझे पसंद है, ये अंडर स्टेटमेंट है। गुरुदत्त से मैं अभिभूत हूँ, एकदम आकंठ डूबा हुआ। उनकी हर फिल्में, चाहे वो चौदहवीं का चांद हो, चाहे वो साहिब बीबी और गुलाम हो, चाहे वो प्यासा हो, कागज़ के फूल हो, चाहे वो मिस्टर मिसेस फिफ्टी फाइव हो, चाहे हाँ सीआईडी भी उनके द्वारा निर्देशित है, अभिनीत नहीं है।
प्यासा, वैसे सीआईडी भी शायद, सीआईडी हम्म। गुरुदत्त में कोई हीरो वाली बात नहीं थी, लेकिन क्या ज़बरदस्त निर्देशन था, और जब हीरो की बतौर एक्टिंग करते थे तो भी एकदम छा जाते थे।
देखिए, उनका जीवन के प्रति जो उनका जो दर्शन था और भाव था, और उनके भावनाओं की अभिव्यक्ति वो पेंटिंग की तरह स्क्रीन पर करते थे।
प्यासा का वह गीत जिसमें वहीदा जी एक वारंगना यानी वेश्या का की भूमिका निभा रही हैं और वो रिझाना चाहती हैं एक अनजान गुरुदत्त को, तो उसका जो पृष्ठभूमि संगीत है और जो उनका मुखाभिनय है वह अविस्मरणीय है। आज पिया मोहे अंग लगा लो जन्म सफल हो जाए। और जो अभिनय की जो अभिनव छटा जो वहीदा जी के मुख पर दिखाई दी, तो उससे वो मुझसे मेरे स्मृति पटल पर अंकित हैं।
अमर सिंह जी, अपनी फेवरेट एक्ट्रेसेस के बारे में तो आपने हमें बता ही दिया है, लेकिन ये बताइए आपकी पहली दिलरुबा कौन थी या पहला क्रश, पहली बार दिल किस पे आया?
एक अभिनेत्री थी माला सिन्हा, वह बहुत ही वो चिर यौवन उनका बड़ा प्रसिद्ध था, बहुत लंबे दीर्घ अवधि तक उनका यौवन कलश चलचित्र के पट पर छलकता रहा। बंगला फिल्मों में भी काम किया उन्होंने और हम कलकत्ते में रहते थे और हिंदी फिल्मों में भी काम किया। तो माला जी महिला के रूप में सबसे पहले मुझे अच्छी लगी। और
पहली आसक्ति आपकी किसी पे हुई तो कह सकते हैं माला सिन्हा।
उन माला सिन्हा पर भी वो बेचारी वो सुने भगवान भला करे उनका, लेकिन आप ऐसे सवाल पूछ रहे हैं और जब हमने कह दिया कि मैं सच कहूँगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूँगा।
मेरा कोई इरादा आपको फंसाने का नहीं है। <laughs> अच्छा ये बताइए, अगर आपको ये मौका दिया जाए कि चलिए अमर सिंह जी, आज आपको हम ये ग्रांट करते हैं कि एक महिला, एक लड़की को आप डेट पे ले आ सकते हैं, तो वो कौन होगी?
मैं तो चाहूँगा कि मैं शर्मिला जी को कहूँ आप चलिए मेरे साथ। किसी मामले में शर्मिला टैगोर जी से मेरी मुलाकात हुई और किसी छोटे से मामूली से काम के लिए उन्होंने मुझे थैंक यू कहा, तो मैंने कहा शर्मिला जी बराए करम मुझे थैंक यू नहीं कर, न कहिए, आपके बड़े एहसान मुझ पर हैं। उन्होंने कहा क्यों, मैंने ऐसा क्या किया? हमने कहा जब हम बचपन में से जवानी की ओर जा रहे थे तो आपकी आराधना बार बार लगातार देखी और आपके गाल के गड्ढों में डूब डूब के जवान हुए।
<laughs> क्या बात है।
तो ये दोनों हमारी
सो I am श्योर कि शर्मिला जी तो बहुत फ्लैटर्ड फील किया होगा उन्होंने। आपने सच में ऐसा कहा था उन्हें?
अभी पता नहीं, मैंने बिल्कुल कहा था और मैं खुलेआम बीबीसी में कह रहा हूँ और ये मैं किसी बुरे मन से नहीं कह रहा हूँ। वो इतनी सुंदर अच्छी लगती थी, ग्लैम गर्ल के रूप में भी इवनिंग ऑफ पेरिस में आप उनको देख लीजिए, आमने सामने में देख लीजिए, और बहुत ही संवेदनशील अभिनय भी अगर अनुपमा में करना हो और आराधना में करना हो तो उसमें भी अच्छी दिखती थी।
नहीं, बिल्कुल।
अब ये अलग बात है कि बहुत से लोग कहते हैं कि वो बहुत अच्छी एक्टर नहीं थी, लेकिन मुझे वो बहुत अच्छी लगती थी।
अनिल अंबानी, अमिताभ बच्चन, कौन आपके ज़्यादा प्रिय? शायद बहुत फेयर नहीं है ये सवाल,
नहीं नहीं, बहुत फेयर है, निश्चित रूप से अमिताभ बच्चन ज़्यादा प्रिय है। सवाल फेयर तो नहीं है, लेकिन
क्योंकि ये तीनों नाम हमेशा एक स्पिरिट में लिए जाते हैं।
सवाल का इस सवाल का स्पष्ट जवाब मैं देता हूँ और इसलिए ज़्यादा प्रिय हैं कि वो हमसे बड़े हैं और बड़े होने के नाते जो छोटे को ओढ़ना होता है या छोटे की पीड़ा को, मर्म को के निर्वाह करने की जो जिम्मेदारी होती है, तो हमारे ऐसे उच्छृंखल व्यक्तित्व को ढोने का काम अमित अमित जी करते हैं। तो इसलिए उनको अतिरिक्त प्यार देना या करना बड़ा स्वाभाविक है। और जहाँ तक अनिल का सवाल है, वो हमसे छोटे हैं तो हमसे ज़्यादा सहज हैं और आदान प्रदान यानी अर्थ का नहीं, भावनाओं के आदान प्रदान में भी हम लोग एक दूसरे के प्रति कतिपय कारणों से जीवन की आपाधापी में कभी कभी कृपण हो जाते हैं। लेकिन यह कृपणता मुझे, मुझमें और अमिताभ बच्चन के मध्य कभी दिखाई नहीं दी और मुझे लगता नहीं कि कभी दिखाई भी देगी।
इतना मुक्त भाव से और फ्रीली और अपने आप को इतनी अच्छी तरह से एक्सप्रेस करना आपने कहाँ से सीखा?
मैं समझता हूँ कि बाल्यावस्था से ही मैंने हिंदी साहित्य के जो बड़े बड़े मनीषी थे, उनकी तमाम कृतियों का अध्ययन किया, चाहे वो बच्चन जी की पूरी रचनावली हो अथवा प्रेमचंद जी का पूरा साहित्य, या पंत जी की कविताएँ हों, या महादेवी जी की छायावादी अभिव्यक्ति।
कोई कविता की कुछ पंक्तियाँ याद आ रही हैं आपको इनमें से किसी की?
मुझे जयशंकर प्रसाद की पंक्तियाँ बहुत अच्छी लगती हैं, कामायनी की। मैं जब ही तोलने का करती उपचार स्वयं तुल जाती हूँ, भुजलता फंसा कर नरतरु से झूले सी झोंके खाती हूँ। यह आज समझ तो पाई हूँ मैं दुर्बलता में नारी हूँ, अवयव की सुंदर कोमलता लेकर मैं सबसे हारी हूँ। नारी तुम केवल श्रद्धा हो विश्वास रजत नक पक्तल में, पीयूष स्रोत सी बहा करो जीवन के सुंदर समतल में।
बहुत अच्छे अमर सिंह जी, हम तो आ, यही सोचते थे कि अमर सिंह जी फिल्में और फिल्मी गानों में ही दखल अंदाजी रखते हैं, लेकिन बाकायदा साहित्य का शौक और रुचि है आपको इसमें, ये सुन के बहुत अच्छा लगा। कोई और किसी की पंक्तियाँ याद आ रही हैं?
जो घनी भूत पीड़ा थी मस्तक में स्मृति सी छाई, दुर्दिन में आज बरसने आंसू बनकर वो आई। ये महादेवी जी की रचना है।
जब आप कॉलेज और स्कूल में पढ़ते थे तो पढ़ाई के सिवा क्या थोड़ा सा छेड़खानी में भी दिलचस्पी रखते थे या अच्छे?
जरा भी नहीं। मैं आपको बताऊं, मैं फिर कहता हूं कि हमारे बच्चे छेड़खानी या विलासिता में का सुगल कर सकते हैं, क्योंकि हमारी दो जुड़वा पुत्रियां हैं, वो अब भी कहती हैं कि पापा हम फला जगह जा रहे हैं तो प्लेन में कौन सी कुर्सी होगी जो बेड बन जाएगी वो होगी क्या। हम जब सैंतीस अड़तीस साल की उम्र तक हम हवाई जहाज़ में चढ़े ही नहीं थे। हम हवाई जहाज़ में तो जाने दीजिए, एसी फर्स्ट क्लास का कोच कैसा होता है उससे हमारा कोई ज्ञानवर्धन नहीं था। हम तो
तो आप प्राइवेट जेट्स में उड़ते हैं तो कैसा लगता है?
प्राइवेट जेट्स में उड़ते हैं, ये भी एक अतिशयोक्ति है, क्योंकि जहाँ ज़्यादा जाना होता है वहाँ हर घंटे प्लेन उड़ जाता है। मुंबई जाते हैं ज़्यादा या लखनऊ जाते हैं, वहाँ पर काफ़ी, हाँ प्राइवेट जेट में भी उड़ते हैं, लेकिन प्राइवेट जेट में ही उड़ते हैं ये सत्य नहीं है।
मेरे मेरा कहने का तात्पर्य ये था कि इस तरह के बचपन और जवानी से इस तरह के
कुछ नहीं, देखिए आदमी का शरीर, चित्त और व्यवहार ये अनु, अनोखा है। लोग अपने पत्नी की, पुत्र की और पिता की, माता की मृत्यु को भी भूल जाते हैं।
और लोग अपने कष्ट के दिनों को भी भूल जाते हैं।
तो
अब पहले एसी में रहने की आदत नहीं थी, पंखे से काम चलता था। अब एसी बंद हो जाए तो पंखे से काम नहीं चलता। तो हम परिस्थितियों के और परिस्थितियों के अनुसार मिलने वाली सुविधाओं के दास हैं, इसीलिए हम मानव हैं, देव नहीं।
क्या बात है। अच्छा, मुलायम सिंह जी आपके नेताजी हैं, जब आप उनसे पॉलिटिक्स की बात नहीं करते तो क्या बातें करते हैं? फिल्मों की?
फिल्मों से उनका कोई मतलब ही नहीं।
तो फिर क्या बात करते हैं? अगर राजनीति पे बात नहीं कर रहे हो तो क्या खाने की या कुश्ती की?
और उन्हें उन्हें सिर्फ नहीं, उन्हें उन्हें फिल्मों से कोई मतलब नहीं, उन्हें खाने का कोई विशेष शौक नहीं।
लोग मुलायम सिंह बड़े पहलवान हैं, तो बड़ी मजबूरी है, मतलब सिर्फ पॉलिटिक्स की बात करनी पड़ती है।
और नहीं, सिर्फ राजनीति की बात करनी पड़ती है। और मैं उन्हें कह भी देता हूँ कि आप, वो एक सज्जन सहृदय व्यक्ति हैं, उनकी मानवीय अनुभूतियाँ और संवेदनाएं अप्रतिम हैं, और उनके ऊपर अगर किसी ने पैसे भर का भी एहसान किया हो, उसे वो अपना ऋण मानते हैं।
मुझे तो बहुत लेकिन बोरिंग लग रहे हैं ऐसे सुन के। आपने उनमें कुछ क्यों नहीं गीत संगीत फिल्मों ये सब का क्यों नहीं कुछ रुचि डलवाई आपने?
अब ये संस्कार तो हमारे बस की नहीं है, ऐसे आरोप लोग लगाते हैं और मैं अकेले कह देता हूँ और आज सार्वजनिक रूप से कह रहा हूँ, मैं कभी कभी उनसे कहता हूँ कि हम आप हमारे नेता हैं लेकिन बहुत सूखे और बोरिंग हैं।
<laughs> और ऐसे ऐसा आप मतलब जैसे मुझसे कह रहे हैं वैसे कह रहे हैं, कोई गाना गा के कहते हैं कि देखिए ऐसे होना चाहिए?
नहीं नहीं, वो गाना गा करके उनको बताने लायक ही नहीं, वो समझेंगे ही नहीं। क्योंकि जब मुगल आजम को ब्लैक एंड वाइट से रंगीन किया गया और मुंबई के में जब इसका प्रीमियर हुआ तो बोनी कपूर साहब ने मुझे बुलाया, उन्होंने इसके अंदर कोई भूमिका निभाई थी और शापूरजी पालनजी के परिवार जिसने इस फिल्म को पैसा दिया था स्टैंडिंग इन्वेस्टमेंट से, तो उस अवसर पर मैं मुख्य अतिथि था और वहाँ दिलीप साहब थे, उन्होंने मेरी बड़ी इज्जत अफजाई की। तो कोई मुख्यमंत्री नहीं, मंत्री नहीं, मेरे साथ छोटा व्यक्ति मुख्य अतिथि, और काली सफ़ेद मुगल आजम को रंगीन किया गया और दिलीप साहब वहाँ थे। सच पूछिए तो अगर हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री भी होता तो मुझे उतना मैं सम्मानित महसूस नहीं करता जितना दिलीप साहब की उपस्थिति में और उनके प्रशंसा से और उनकी प्रशस्ति से मैं गर्वित हुआ, हर्षित हुआ, प्रफुल्लित हुआ और मुदित हुआ।
क्या बात है अमर सिंह जी, एक बार बताइए कि आपने अभी थोड़ी देर पहले जब हम शुरू कर रहे थे इंटरव्यू तो कहा था आजकल आप पेज थ्री से दूर रहते हैं, तो वापस कब लौटेंगे पेज थ्री पर?
बिल्कुल नहीं।
क्यों? बिल्कुल उब गए।
अब गुजरा हुआ जमाना आता नहीं दोबारा, हाफिज़ खुदा तुम्हारा।